जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। नरक चतुर्दशी या रूप चौदस, कथा, महत्व एवं पूजा विधि। नरक चतुर्दशी दीपावली के पाँच दिनों में से दूसरे दिन मनाया जाता है। यह त्यौहार महापर्व दीपावली के एक दिन पहले मनाया जाता है। इसे नरक से मुक्ति पाने वाला त्यौहार कहते हैं। इस दिन भगवान कृष्ण ने नरकासुर नामक राक्षस का वध किया था। इसी कारण इसे नरक चतुर्दशी कहा जाता है। इसे रूप चौदस एवं छोटी दिवाली भी कहते हैं। यह पर्व कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की चौदस के दिन मनाया जाता है। नरक चतुर्दशी पूजन विधि। इस दिन सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान का महत्व होता है। इस दिन स्नान करते वक्त तिल एवं तेल से नहाया जाता है। इसके साथ नहाने के बाद सूर्यदेव को अर्घ समर्पित करते हैं। इस शरीर पर चंदन लेप लगाकर स्नान किया जाता है एवं भगवान कृष्ण की उपासना की जाती है। रात्रि के समय घर की दहलीज पर दीप लगाए जाते हैं एवं यमराज की पूजा भी की जाती है। इस दिन भगवान हनुमान जी की भी अर्चना की जाती है। नरक चतुर्दशी पर हनुमान जयंती भी होती है। यह मान्यता है कि इस दिन कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की चौदस के दिन हनुमान जी ने माता अंजना के गर्भ से जन्म लिया था। इस प्रकार इस दिन दुखों एवं कष्टों से मुक्ति पाने के लिए हनुमान जी की भक्ति की जाती है, जिसमें कई लोग हनुमान चालीसा, हनुमान अष्टक जैसे पाठ करते हैं। कहते हैं कि आज के दिन हनुमान जयंती होती है। यह उल्लेख वाल्मीकि रामायण में मिलता है। इस प्रकार देश में दो बार हनुमान जयंती का अवसर मनाया जाता है। एक बार चैत्र की पूर्णिमा और दूसरी बार कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की चौदस के दिन। नरक चतुर्दशी कथा। इसे नरक निवारण चतुर्दशी कहा जाता है। इसके पीछे एक पौराणिक कथा है, जो कि इस प्रकार है। एक प्रतापी राजा थे जिनका नाम रंतीदेव था। स्वभाव से बहुत ही शांत एवं पुण्य आत्मा, इन्होंने कभी भी गलती से किसी का अहित नहीं किया। इनकी मृत्यु का समय आया, यमदूत इनके पास आए, तब इन्हें पता चला कि इन्हें मोक्ष नहीं बल्कि नरक मिला है। तब उन्होंने पूछा कि जब मैंने कोई पाप नहीं किया तो मुझे नरक क्यों भोगना पड़ रहा है? उन्होंने यमदूतों से इसका कारण पूछा। तब उन्होंने बताया, एक बार अज्ञानतावश आपके द्वार से एक ब्राह्मण भूखा चला गया था, उसी के कारण आपका नरक योग है। तब राजा रंती ने हाथ जोड़कर यमराज से कुछ समय देने को कहा ताकि वे अपनी करनी का सुधार कर सके। उनके अच्छे आचरण के कारण उन्हें यह मौका दिया गया। तब राजा रंती ने अपने गुरु से सारी बात कही और उपाय बताने का आग्रह किया। तब गुरु ने उन्हें सलाह दी कि वे हजार ब्राह्मणों को भोज कराए और उनसे क्षमा मांगे। रंतीदेव ने यही किया। उनके कार्य से सभी ब्राह्मण प्रसन्न हुए और उनके आशीर्वाद के फल से रंतीदेव को मोक्ष मिला।
वह दिन कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की चौदस का था, इसलिए इस दिन को नरक निवारण चतुर्दशी कहा जाता है। नरक चौदस को रूप चतुर्दशी क्यों कहा जाता है? एक हिरण्यगर्भ नाम का एक राजा थे। उन्होंने राजपाट छोड़कर तप में अपना जीवन व्यतीत करने का निर्णय लिया। उन्होंने कई वर्षों तक तपस्या की, लेकिन उनके शरीर पर कीड़े लग गए। उनका शरीर मानो सड़ गया। हिरण्यगर्भ को इस बात से बहुत दुख हुआ। तब उन्होंने नारद मुनि से अपनी व्यथा कही। तब नारद मुनि ने उनसे कहा कि आप योग साधना के दौरान शरीर की स्थिति सही नहीं रखते, इसलिए ऐसा परिणाम सामने आया है। तब हिरण्यगर्भ ने इसका निवारण पूछा। तब नारद मुनि ने उनसे कहा कि कार्तिक मास कृष्ण पक्ष चतुर्दशी के दिन शरीर पर लेप लगाकर सूर्योदय से पूर्व स्नान करें, साथ ही रूप के देवता श्री कृष्ण की पूजा कर उनकी आरती करें। इससे आपको पुनः अपना सौंदर्य प्राप्त होगा। इन्होंने वही किया और अपने शरीर को स्वस्थ किया। इस प्रकार इस दिन को रूप चतुर्दशी भी कहते हैं। आज के दिन सारी नारियाँ, चाहे वो लड़की हो या विवाहिता हो, अपने आप को रूप सी पान बनने के लिए श्रृंगार करती हैं और रूप चौदस मनाती हैं। इसे छोटी दिवाली भी कहा जाता है। यह दिन दिवाली के एक दिन पहले मनाया जाता है। इसमें भी दीपदान किए जाते हैं, द्वार पर दीपक लगाए जाते हैं। उतनी ही धूमधाम के साथ, खुशियों के साथ, घर के सभी सदस्यों के साथ त्यौहार मनाया जाता है। आप भी रूप चतुर्दशी का त्यौहार बनाइए। जय श्री कृष्णा।